आज हम बनाएंगे baingan ka bharta, जो हम बिल्कुल गांव के स्टाइल में बनाएंगे, जो एकदम देसी स्टाइल, जो इसमें एक चीज़ मिलाने के बाद ये इतना टेस्टी हो जाएगा। तो फिर देखना और ट्राई करना तो बनता है। तो फिर चलिए देखते हैं। तो baingan ka bharta बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ये बैगन ले लेंगे, मोटा वाला बैगन आता है ना, उसे हम धो लेंगे अच्छे से और बीच से इस तरह से हम कट लगा देंगे। इससे क्या होगा, जो इसके अंदर जो कीड़े होंगे ना तो वो भी दिख जाएंगे और आसानी से पक भी जाएगा। और बैगन जो है जब भी हम पकाते हैं तो छिलका उतारने के लिए थोड़ा सा दिक्कत होता है। अगर आप इसमें ये मेरा ट्रिक अपनाएंगे तो बहुत ही आसानी से छिलका उतर जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें सरसों का तेल लगा देंगे। इससे क्या होगा, जब हम इसे पकाएंगे तो बहुत ही आसानी से छिलका उतर जाता है। अब हम बैगन पकाने के लिए इस तरह के जाली लेंगे जिसे गैस पे रख देंगे। आप देख सकते हैं कि ये लाल हो जाता है हीटर के तरह। अब इस पे हम बैगन रख देंगे और इसे फ्लेम को हाई रखेंगे और बीच-बीच में इसे हम देखते रहेंगे जिसे कि जले नहीं। और आप देख सकते हैं कि इसे हम सब तरफ से पलट के पका लेंगे। अब ये पक गया है, इसी तरीके से हम दूसरा भी पका लेंगे। यकीन मानिए दोस्तों, अगर आप मेरे तरीके से चोखा बना करके देखेंगे तो आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा और आप सब कुछ भी मेहनत नहीं है इसमें। तो अब हम क्या करेंगे, ये मैंने बैगन को अच्छे तरीके से छील करके धो करके छील लिया है और इसे अच्छे से हम मैश करेंगे। ठंडा होने के लिए रख देंगे। अभी ठंड गर्म है तो चम्मच से ही हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब इसमें क्या करेंगे, रफली चॉप किया हुआ धनिया डालेंगे, धनिया की पत्ती डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे और बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। इसमें कच्चा प्याज ही डालेंगे और बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे और हरी मिर्च। हरी मिर्च आपको जितना पसंद है, जितना तीखा आपको खाना है आप उतना हरी मिर्च दे सकते हैं। मैंने दो बैगन में दो बड़ा प्याज और दस कलियाँ लहसुन की। और ये मैंने बोला था कि एक चीज़ मिलाने से इसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो ये हम आम का अचार का मसाला मिलाएंगे जो हर किसी के घर में होता ही है। अगर नहीं है तो आप क्या करिए, किसी भी अचार का मसाला मिला दीजिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब हम इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे और अच्छे से हम मिला लेंगे। इसे हाथ से अच्छे से मैश कर मिलाएंगे।
और ये हमारा भरता बनके तैयार है, baingan ka chokha बनके तैयार है, जो बहुत ही टेस्टी दिख रहा है और ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। तो एक बार आप मेरे तरीके से ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। इस मज़ेदार सी रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई नई रेसिपी के साथ। आपकी मेरी रेसिपी ये कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और एक बार ट्राई करके देखिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।